हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। सो, दोस्तों, आप लोग काफ़ी सारे यूट्यूबर्स का जो जर्नी है, यूट्यूबर का जो स्टोरी है, वो तो आप लोग को पता ही होगा कि काफ़ी सारे यूट्यूबर ऐसे हैं जो नीचे में थे, मतलब एकदम ग्राउंड लेवल से आज यूट्यूब के जरिए उन्होंने काफ़ी कुछ अचीव किया है, काफ़ी कुछ यूट्यूब के तरह से ही लिया है, जैसे कार हो गया, अच्छा घर हो गया, अच्छा लाइफस्टाइल हो गया। यहाँ तक कि आप मेरे भी स्टोरी को जानते ही होंगे कि मैंने भी आज तक जो कुछ किया सब यूट्यूब से ही किया, ठीक है। इससे पहले मेरे पास कुछ भी नहीं था, आज जो कुछ है सब यूट्यूब के ही वजह से है। आज एक अच्छी कार है, अच्छा घर है, सब यूट्यूब के ही वजह से है। तो ऐसे ऐसे काफ़ी सारे यूट्यूब पे यूट्यूबर्स हैं जिनके बारे में आप लोगों को पता होगा कि उनका कैसा था बैकग्राउंड, कैसे लेवल से वो ऊपर उठे हैं और आज क्या क्या अचीव किया अपने लाइफ में। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं दोस्तों आप लोग को एक ऐसे यूट्यूबर के बारे में बताऊंगा जिन्होंने सिर्फ यूट्यूब से, ठीक है, यूट्यूब के पावर की वजह से आज यूट्यूब से उन्होंने एक इतना बड़ा कंपनी खड़ा कर दिया कि 8000 करोड़ का वो आज मालिक। 8000 करोड़, आप लोग तो लाख में सुनते होंगे, करोड़ में सुनते होंगे, लेकिन 8000 करोड़ समझ रहे हो कितना बड़ा एक अमाउंट है। और उतना का वो आज के डेट पे वो मालिक, 8000 करोड़। तो आखिर इन्होंने ये जो मुकाम है वो कैसे हासिल किया? आज की इस वीडियो का बनाने का मकसद ये है कि उनके स्टोरी को जब आप लोग सुनोगे तो आप लोगों को मोटिवेशन मिलेगा और आप लोगों को पता चलेगा बिना मेहनत किए इस दुनिया में कुछ भी नहीं मिलता। आज कोई भी कुछ भी मुकाम पे अगर बैठा हुआ है, कुछ भी हासिल कर चुका है, तो वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मेहनत किया है, चाहे वो कोई भी हो, कोई भी यूट्यूबर हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं alakh pandey सर के बारे में, जो कि आप लोगों को पता होगा, जिनका यूट्यूब चैनल है physics wallah. आज जो है physics wallah कंपनी एक यूनिकॉर्न कंपनी बन गया है। वन बिलियन डॉलर से भी जिनका ज़्यादा नेटवर्थ हो जाता है वो एक यूनिकॉर्न कंपनी के अंडर में आ जाता है। आज के डेट में उनके कंपनी का नेटवर्थ देखोगे तो 8000 करोड़ से भी ज़्यादा है। तो वो एक यूनिकॉर्न कंपनी के मालिक बन चुके हैं। तो उन्हीं के बारे में आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, ठीक है। उनके बारे में थोड़ा जानेंगे कि उनका बचपन कैसे रहा, आज वो मुकाम जो हासिल किए थे कितना मेहनत किए, क्या स्ट्रगल किया, ऐसे ही तो मिला नहीं होगा। तो उनके बारे में जब आप लोग जानोगे तो कुछ ना कुछ मोटिवेशन मिलेगा। तो थोड़ा सा उनके बचपन से लेकर के आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा। दोस्तों वो जो है ना एक बहुत ही ज़्यादा मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे। उनका फाइनेंशियल कंडीशन उतना भी अच्छा नहीं था। अब दोस्तों वो पढ़ाई में उनको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था, वो पढ़ाई में काफ़ी ज़्यादा मन लगा करके पढ़ाई करते थे। दोस्तों मैं बताना चाहूँगा वो जब एट क्लास में खुद पढ़ते थे तो वो बच्चों को पढ़ाते थे भी थे, ठीक है, टीचिंग भी करवाते थे उसी टाइम से, क्योंकि उनको टीचिंग करवाने में भी मजा आता था, इंटरेस्ट था। अब यहाँ पर बात यह आ जाती है कि उनको आईआईटी करने का काफ़ी सपना था, लेकिन दोस्तों आईआईटी अगर आपको करना है तो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता है इसका कोर्सेज जो भी है। आप अगर इसका पढ़ाई करना चाहते हो तो काफ़ी ज़्यादा पैसा चाहिए, लाखों में, तब आप आईआईटी कर सकते हो। अब उनको आईआईटी करने का सपना था, लेकिन उनके पापा के पास वो हैसियत नहीं था कि वो उनको आईआईटी करवा पाए। इस वजह से दोस्तों उनके पापा ने अपना घर तक बेच दिया था। वो दो भाई बहन थे, उनको पढ़ाने के लिए अपना घर भी बेच दिया। घर बेचने के बाद दोस्तों उनको एक कॉलेज में एडमिशन करवाया कि एडमिशन करवा के वो जो है आईआईटी का तैयारी भी करने लगे। लेकिन दोस्तों क्या हुआ कि कॉलेज में जब वो पढ़ाई करने लगे तो इतना ज़्यादा खर्चा होने लगा और उसके बाद वहाँ का जो पढ़ाई था वो उनको अच्छा ही नहीं लग रहा था, जिस वजह से क्या किया उन्होंने थर्ड सेमेस्टर में ही शायद से ड्रॉप आउट कर दिया, आईआईटी करना छोड़ दिया। और उसके बाद क्या किया कि वो टीचिंग रेगुलर करवाते रहते थे अपना सारा खर्चा निकालने के लिए। टीचिंग करवाते करवाते उन्होंने क्या किया, आईआईटी भी ड्रॉप आउट कर दिया, कंप्लीट भी नहीं किया। उसके बाद क्या किया कि वो जो है उसी फील्ड में वो पढ़ाने लग गए और एक फुल टाइम टीचर ही बन गए, एक कोचिंग में वो पढ़ाने लगे। अब दोस्तों वहाँ कोचिंग में जब वो पढ़ाते थे तो उनको स्टूडेंट्स जो भी थे उनका पढ़ाई उनके काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता था। अब उसी बीच क्या हुआ कि उनके ही एक फ्रेंड है, ठीक है, alakh pandey सर का कोई फ्रेंड था जिन्होंने उनको यूट्यूब के बारे में बताया, ठीक है, जिन्होंने उन्हें यूट्यूब के बारे में बताया कि यूट्यूब पे आप जो है इसी पढ़ाई को एक बड़े लेवल में पहुंचा सकते हो, अपने नॉलेज को शेयर कर सकते हो एक बड़े ऑडियंस के साथ, ठीक है। तब उन्होंने दोस्तों 2014 में अपना यूट्यूब चैनल ओपन किया था physics wallah के नाम से। अब physics wallah के नाम से उन्होंने यूट्यूब चैनल तो ओपन किया, लेकिन दोस्तों इस यूट्यूब चैनल पे मेहनत करते करते वीडियो बनाते बनाते 2014 से 2017 तक तीन साल में 10,000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हुआ। तीन साल वीडियो डालने के बाद, रेगुलर मेहनत करने के बाद ओनली दस हज़ार सब्सक्राइबर। यहाँ पर आपको मिलेगा मोटिवेशन। आप लोग बहुत ज़्यादा हड़बड़ाने लगते हो, भाई मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, इतना अच्छा वीडियो बना रहा हूँ, बट हमारा चैनल ही ग्रो नहीं हो रहा। आप समझ के देखो, उन्होंने तीन साल मेहनत करके सिर्फ दस ही हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हुआ था, उतना व्यूज़ अच्छा खासा नहीं आता था। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा जियो आ जाता है, जब फ्री इंटरनेट आता है तो काफ़ी सारे जो हैं गांव देहात से जो बिलोंग करते हैं वो लोग भी इंटरनेट से जुड़ने लगे, यूट्यूब पे ऑडियंस आने लगे, यूट्यूब पे एक ह्यूज ऑडियंस इंक्रीजमेंट होने लगा जियो आने के बाद। उसके बाद दोस्तों उनके यूट्यूब चैनल का जो ग्राफ है, जो ग्रोथ है, वो बढ़ना शुरू हुआ। धीरे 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 वो चैनल और ज़्यादा बूस्ट होने लगा। बूस्ट होते होते दोस्तों वो चैनल इतना ज़्यादा तेजी से चलने लगा, खुद का एक कोर्स लॉन्च किए फिजिक्स के रिलेटेड, ठीक है, जो कि एक साल का कोर्स ओनली नौ सौ निन्यानवे रुपये में, पहला कोर्स उनका दो हज़ार शायद बीस में उन्होंने निकाला था। एक साल तक फिजिक्स कोई भी स्टूडेंट पढ़ सकता था सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपया दे करके, तो काफ़ी ज़्यादा कम, बहुत ज़्यादा एकदम सस्ता प्राइस में उन्होंने निकाला, जिस वजह से उनका जो कोर्स है वो पच्चीस हज़ार सेल हो चुका था ओनली वन वीक में। उसके बाद उसमें तो लाखों लोग उस कोर्स को खरीदने लग गए। उसके बाद दोस्तों जो बड़े बड़े हमारे इंडिया में काफ़ी सारे बड़े बड़े एडटेक कंपनीज है, उनको भी डर लगने लगा कि कहीं ना कहीं ये तबाही लाएगा। इस वजह से उन्होंने क्या किया पता है, इनको खरीदने का भी कोशिश किया एक तरह से। alakh pandey सर को एक बार ऑफर किया गया था 40 करोड़ रुपए के लिए। एक बहुत बड़ी एडटेक कंपनी है जिन्होंने ऑफर किया था कि आप हमारे कंपनी में ज्वाइन हो जाओ, आपको 40 करोड़ रुपया दूंगा। 40 करोड़ आप समझ सकते हो। लेकिन उन्होंने वो ऑफर ठुकरा दिया कि नहीं, मुझे ऑफर नहीं चाहिए, मुझे पैसा नहीं चाहिए, मैं पढ़ाऊंगा, मुझे टीचिंग करने में अच्छा लगता है, मेरा, मैं अपने नाम को ही ब्रांड बनाऊंगा physics wallah. और वो कंटिन्यू पढ़ाते गए, वो ऑफर भी उन्होंने ठुकरा दिया। एक बार और 75 करोड़ का भी ऑफर आया था कोई एडटेक कंपनी से, उन्होंने वो भी ठुकरा दिया, ठीक है, वो भी ज्वाइन नहीं किया। और अपना पढ़ाते गए पढ़ाते गए और कोर्सेज लॉन्च करते गए।
और सस्ते सस्ते प्राइस में उन्होंने कोर्सेज लॉन्च करता रहा। काफ़ी सारे लोग उनसे ज्वाइन होने होते रहे और शायद से 2021 में उन्होंने या फिर 2022 में उन्होंने अपना एक खुद का एप्लीकेशन भी लॉन्च किया जो कि था physics wallah के नाम से ही, और उसमें लाखों डाउनलोड्स भी हो गए ओनली वन वीक में। तो काफ़ी ज़्यादा इनका नाम धीरे धीरे पॉपुलर होने लगा। आज के डेट पे दोस्तों इनका काफ़ी सारा यूट्यूब चैनल है। सारे यूट्यूब चैनल्स का अगर सब्सक्राइबर बेस को काउंट करोगे तो पंद्रह मिलियन से भी ज़्यादा है। और आज के डेट पे दोस्तों एक physics wallah बहुत बड़ा एडटेक कंपनी बन चुका है जिसका नेटवर्थ 8000 करोड़ है। अब आप लोग समझ के देखो कि कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है, हर चीज़ आसान है, जैसे कि संदीप माहेश्वरी सर बोलते हैं। ठीक है, 2014 में उन्होंने यूट्यूब चैनल ओपन किया। एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे, उनके पापा को उतना हैसियत भी नहीं था कि वो आईआईटी करवा पाए, बट उन्होंने अपने मेहनत और काबिलियत के दम से आज ये मुकाम हासिल किया। ठीक है, उनके पापा ने उन घर तक बेच दिया उनको पढ़ाने के लिए, फिर भी वो पढ़ाई कंप्लीट नहीं कर पाए। अब वो पढ़ाने लगे और एक बहुत बड़े सक्सेसफुल आज के डेट पे एक टीचर है, सक्सेसफुल एक यूट्यूबर है और सक्सेसफुल बिजनेसमैन है। आप जिस भी फील्ड में उनको पकड़ लो, तो आज वो 8000 करोड़ के मालिक भी, बहुत बड़ा एक यूनिकॉर्न कंपनी बन चुका है physics wallah. तो आई होप दोस्तों आज की इस स्टोरी से आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिला है। आप लोग बताना क्या अच्छा लगा वीडियो में, फीडबैक देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।